Hi student, today our subject is Hindi, part 2, topic, Sayukta Akshar. Sayukta Akshar का याने जोड़ शब्द. Okay, next. So now student, अभी हम Sayukta Akshar के शब्द देखते. First one, म, जमाय, म्य. म्य, म्य को आ की मात्रा म्य, न. म्य, न. म्य को आ की मात्रा म्य, उ. म्याय, म्याय, याने क्या, अब बिल्ली की आवाज की शब्द थे. वो कैसे साउन आता हैं म्य, बिल्ली का म्याय, म्य, जमा, ह, म्य, त को उ की मात्रा, म को आ की मात्रा, र को आ की मात्रा, तुमारा. र जमा क, क्र, फ, जमा क्र, फर क, दूसरा शब्द तर क. फॉर्ट पन क्या है र जमा ख क्रो मा को हुकी मात्रा मू मूर्ख दुसरा शब्द कुन सा है चर्खा फिफ्ट पन र जमा च च मिर्च मिर्च याने चिली सेकेंड वान खर्च सिक्स पन र जमा मूर धर्म सेकेंड वान कर्म सेवेंफ पन र जमा य त्रियो सको उकी मात्रा सुर्य याने सन सेकेंड वान कार्य एट पन र जमाव प्र पुर्व सेकेंड वान गर्व अब वी वापस से पढ़ती हूँ म्यान, म्याउ, तुमारा, फर्क, तर्क, मुर्ख, चर्खा, मिर्च, खर्च, धर्म, कर्म, सुर्य, कार्य, पुर्व, गर्व ये कौनसे शब्द है इस्टुडाणट? ये सयुकत अक्षर याने जो दो अक्षरा के एक शब्द बनता है म जमा हो म र जमा को कर र जमा को कर र जमा च च र जमा म र जमा य य प्यो र जमा को कर उके अब हम वर्चित देखते इसका प्रश्न पहला शब्द बनाओ याने क्या यह निकाल के आपके क्या करना है शब्द बनाना है फर्स्ट बन क्या है म्या जमा नो सेकेड़ बन तो को उकी मत्र तू जमा मा जमा रा तू मा रा थर्ड बन म को उकी मत्र जमा ख मूर ख प्रश्न पहला हो गया प्रश्न दूसरा देखो और लिखो मतलब आपको यह जो शब्द यही देख के आपको नेचे के लाइन में लिखना है पहला कौनसा है म्याओ याने बिल्ली जावाज निकलते हैं वसे म्याओ फर्क याने डिफरंट तरक याने जो इसे सेंस पर है उससे क्या बोलते है तरक पुर्व गर्व ओके नेक्स्ट प्रश्न तिसरा जोड़ आपको इसमें क्या करना है यहा एक लाइन यहा एक लाइन जो सेम वड़े उसे क्या करना है, जोडना है, पहला कॉनसा है पूर्व, पुर्व ये शब्द यहा का है, यहा है, तो मैंने उसे क्या किया, जोडा, थर्डवन कर्म यह शब्द यहां कहा है इस लाइन में यहां है तो मैंने उसे क्या किया जोड़ा तुमारा तुमारा यह शब्द कहा है यहां है तो मैंने उसे क्या किया जोड़ा मैं यह शब्द यहां कहा है यहां है तो क्या किया उसे मैंने जोड़ा इस तरह से हमारे स्वयुक्त अक्षर के शब्द जोय वर्चित है हो चुके, राइट इन यो नोट बुक्स त्री टाइम्स और इसका अच्छी तरह से आपको पढ़ाई करना है, थैंक यू